मसकार दोस्तों मीत सीरियल के अपकमिंग एपिसोड में जहां मीत हुड़ा की सच्चाई जल्दी ही लोगों के बीच में पता लगने जा रही है आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि जल्दी ही आप लोग देख पाएंगे कि मीत अलावत कहते हुए नजर आएंगे कि ये धोकेवाज कोई और नहीं है बलकि है मेरी वाइफ है लेकिन अभी तक उन्होंने किसी को बताया नहीं है और वो बोलते हुए नजर आ रहे हैं कि मंजरी मैं तुम से साधी करना चाहता हूँ और मैं तुमसे वो प्यार करूँगा कि जो प्यार मैं अपनी वाइप से करना चाहता हूँ दोस्तो आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि जहां पर मासूम जो की मीत अलावत की सिश्टर है वो बोलते हुई नजराने वाली हैं कि भाया इस दो कोड़ी की लड़की को जितना हो सके इतना जल्दी इस गर से बाहर कीजिए क्योंकि मुझे घुटन सी महसोस होती है इसकी कोई आवकात नहीं है और इसको तुमने और पूरे परिवानने सिर्प चड़ा रखा है दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि जहां पर आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से लगातार मीत हुड़ा यहां पर किसी मिसन पर आई हुई हैं क्योंकि उसे किसी से साधी नहीं करनी और नहीं उसे कुछ करना क्योंकि वो अपने जो मिसन है अपने मीत अलावत के फादर यानि की राज की तवियत अब पूरी तरीका से सुधार आ चुका है और सुधार आने के बाद में कुछ समय के बाद में मासुम बोलती हुई नजराने वाली है कि मंजरी तुम्हारा इस गर में काम खतम हुआ अब तुम इस गर से जा सकती हो जिसके बाद में मीत अलावत साइड लेते हुई नजराएंगे कि आखिरकार तुम इसे क्यों निकालना चाहती हो मेरी मर्जी है मैं निकालू या ना निकालू क्योंकि इस लड़की को मैं घर में लाया था ना कि तुम लाईती इस तरीका से मीत अलावत जो की अपनी बहन मासुम को बोलती हुई नजराती है कि तुम ये जो कर रही है ये तुम बिलकुल गलत कर रही है दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि अपकमिंग निव एपिसोड में आप लोग देख पाएंगे कि मीत खुड़ा इस समय काफी ज़्यादा एक्साइटिड है कि आकरकार इस गर में चल के रहा है क्योंकि सबी लोगों की नजर इस समय मीत अलावत और मीत अलावत के साथ में जो की साधी पट्टी की हुई है साथी दोस्तों चैनल को सस्क्राइब करने के बाद में वीडियो को लाइक करें